DG GSTI की राजस्थान यूनिट ने खरीब 150 करोड का फर्जिवारा पकड़ा है और इस मामले में GST खानून की व्यवस्ता के विपरीद बिलों की खतोनी कर दी गई है लेकिन माल का अबागमा नहीं हुआ और GST में मिलने वाली क्रेडिट और रिफरंट का लाब उठा लिया गया ये एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट देखे GST मामलों की विशेश जांच एजेंसी DGG STI की राजस्थान एकाई ने 150 करोड का फर्जिवारा पकड़ा है पताया जा रहा है कुछ लोगों ने गिरोह बना कर अन्य कामों के लिए दे गए पहचान दस्तावेजों से साधारन वित्तियक शमता वाले लोगों के नाम से कमपनिया बना ली वहीं जैपुर के मांसरोवर के एक सीय ने तो मृतक व्यक्ति के दस्तावेजों से ही फर्जी कमपनी बना डाली इसके बाद GST में पंजियन कराकर फर्जी बिल पर कमिशन का धंदा शुरू हुआ सुत्रों के मुताबिक इस गिरोह के लोग 3-7 फीसरी तक कमिशन लेते और GST का पैसा नकद में रिफंट कर देते इसके बाद फर्जी बिल का उपियो करने वाला व्यक्ति या कमपनी बिल में दिखाई गई GST राशी का दावा करता और क्रेडिट लेकर रिफंट तक उठा लेता अब तक हुई जाच में सामने आया है कि इस गिरोह ने करीब 150 करोड रुपे के बिल जारी किये और करीब 25 करोड की करचोरी को अंजाम दे डाला सूत्रों के मताबिक DGG STI ने इस मामले में जैपूर के मांसरोवर, वैशाली नगर और चौमू में शुक्रवार को छापे मारे हैं इसके अलावा हर्याना, उत्तरप्रदेश, दिल्ली और मध्यप्रदेश में भी जैपूर क्षेत्रिय कार्याला के अधिकारियों के नेत्रत्व में छापे मारी की गई तो इस दारान घजियाबाद और दिल्ली में भी बड़ा खेल पकड़ा गया डी जी जी एस्टी आई को ऐसी आधा दर्जन से ज्यादा कमपणियों की जानकारी मिली है जो इस गोरक धंदे में लिप्त हैं इसके विस्तरत जाच की जा रही है वहीं अधिकारी इस गिरोग के कतित मस्टरमाइंड सीए पंकज खंडेलवाल और उसके सहयोगियों से जैपुर कार्यालाय में पूछताज भी कर रही है जीएस्टी कानून लागू होने के बाद करदाताओं पर शिकंजा कसने के लिए डीजी जीएस्टी आई ने देश में पहली बड़ी कारवाई राजस्तान से शुरू की है बताये जाता है कि डीजी जीएस्टी आई कुछ आरूपयों से पूस्ताज़ भी कर रही है जिसमें एक व्यक्ती जैपुर काा बताये जाता है विमल कोथारी, 1st India News, Jaipur.